कि नमस्कार दोस्तों और मेडिय अपडेट्स चैनल में आप सब का स्वागत है मैं आपका दोस्त ही राजिरू आपके लिए एक निया टोपिकर लेकर आज हम बात करेंगे सिर्फ एक गिलास गरम पानी पीने से आपको शिर्ष को क्या क्या फाइदे होती है आप 90% तक डॉक्टरों के चक्कर से बच सकते हैं आज हम जिस जानकार के साथ समक्षाएं हैं ये भोजन करने के कुछ समय बाद गरम पानी पीने के बारे में ही नहीं बिल्कि हार्ट अटेक, मुटापा, जोडों का दर्द, जवाँ बनाए रखने, बालों के लिए मासिक धर डेटोक्स, ब्लड सर्प्लेशन, सर्दी जुकाम, श्रीर को उर्जा देना और पेट को दुरुस्त रखने और कबस्य रहत आदिक के बारे में एक अच्छा वीडियो है, चीनी और जपानी अपने भोजन के बाद गरम चाय पीती हैं, ठंडा पानी नहीं, अब हम भी उनकी आदत अपना लेने चाहिए, जो लोग भोजन के बाद ठंडा पानी पीना पसंद करते हैं, यह वीडियो उनकी लिए ही है, गरम पानी पीने में भली अच्छा ना लगे, लेकिन उसके हेल्थ बेनिफिट्स आपको ज़रूर इसे पीने पर मजबूर कर देंगे, यो तो हानिकारक पर भववाए पहले इसे जान लीजिए, भोजन के साथ कोई ठंडा पे या पानी पीना बहुत हानिकारक है, क्योंकि ठंडा पानी आपके भोजन के तेली अपदार्थों को जो आपने अभी अभी खाए हैं, ठोस रूप में बदल देता है, इससे पाचन करिया ब अब जानते हैं गरम पानी पीने के फायदे, भोजन के बाद गरम सूप या गुनगना पानी पिया जाए, एक गिलास गुनगना पानी सुबह उठते ही, ठीक सुनने से पहले और खाना खाना की कुछ समय पश्चाथ गरम पानी पीना चाहिए, इससे खून के ठक्के नहीं बनेंगे और आप हार्ट टैक से बचे रहेंगे, गरम पानी जोडों को चिकना बनाता है और जोडों का दर्द भी कम करता है, हमारी मास पेशों का 80% भाग पानी से बना हुआ है, इसलिए पानी पीने से मास पेशियों के अंठन भी दूर होती है, चेहरे पर पढ़ती जु बालों और तवच्चा के लिए बहुत फाइदेमंद है, इससे बाज चमकदार बनते हैं और यह इनकी ग्रोथ के लिए बहुत फाइदेमंद है, गरम पानी पीने से बोड़ी को डिटोक्स करने मदद मिलती है, और यह श्रीर की सारी अशुद्यों को बहुत आसानी से साफ कर देता है, गरम पानी पीने से श्रीर का ताफमान बढ़ने लगता है, जिससे पसीना आता है, और इसके माध्यम से श्रीर की सारी गंदगी बाहर निकल जाती है, गरम पानी पीने से पाचन के लिए अच्छी रहती है, और यह गैस की समस्यमा भी रहात देता है, खाना खा और इसमें गरम पानी पीना बहुत फाइदमंद रहता है। सोफ्ट ड्रिंक की जगह गुंगना पानी या निम्बू पानी पीने से आपको एनर्जी लेवल बढ़ेगा। और डाइजस्टिव सिस्टम भी सही रहेगा। अगर आपका वेट लगातर बढ़ रहा है और लाख कोश्चों के बावजूद भी कोई फर्क नहीं बढ़ रहा तो आप गरम पानी में शेहद और निम्बू मिलाकर लगातर तीन महिने तक पीएं। आपको फर्क जरूर महसूस होगा। अगर आप ये healthy drink नहीं पीना चाहते हैं तो आप खाना खाने के बाद एक कप गरम पानी पीना शुरू करते हैं। बेम मौसम में भी अगर आपको चाथी में जकड़ान और जुकाओं के शुकाश रहती हैं तो गरम पानी पीना आपके लिए राम बान से कम नहीं है। गरम पानी पीना से गला भी ठीक रहता है और इसके सेवन से अराम भी मिलता है। तो दोस्तो ये थे गरम पानी पीने के फैदी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और दोस्तो अपने मित्रिया किसी रिष्टतर को इसकी जरूरत है तो उसे भी आप इस वीडियो को सेंड कर स सकते हैं ताकि वह भी इसका फाइदा उठा सकें तो अब अपने दोस्तों को इजाज़त दीजिए फिर मिलते हैं वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार